नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों देख सकते हैं कि मेरे पास है Realme 8 5G और आपके पास Realme 8 series का कोई फ़ोन है या कोई और फ़ोन है, आप किस तरह से कॉल फॉरवर्डिंग कर सकते हैं। कॉल फॉरवर्डिंग लगा हुआ है तो आप हटा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको डायलर पे चले जाना है, इसके बाद थ्री डॉट पे जाना है, सेटिंग्स पे जाना है, इसके बाद आपको कॉलिंग अकाउंट्स पे चले जाना है, करियर कॉल सेटिंग्स पे जाना है, आपको यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम वेट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट कर लोगे तो आपको सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। चूँकि ये कैरियर की सेटिंग्स होती हैं तो यहाँ पे सर्विस आता है कैरियर की तरफ से, तब ये आता है। अब आप यहाँ पे देखोगे कि when unreachable का एक ऑप्शन होता है, इसमें आप देखोगे कि ये वाला आपका एक्टिवेटेड होगा। तो ये एक्टिवेट इस वजह से होता है कि ये आपके सर्विस प्रोवाइडर का होता है नंबर, और जब भी कोई मैसेज करता है आपको, सॉरी कॉल करता है, तो जब आपका नंबर अनरीचेबल होता है तो वो कंपनी की तरफ से डाइवर्ट हो जाता है सिस्टम के पास, तो वहाँ से आवाज़ आती है कि नंबर अभी आउट ऑफ रीच है, जो भी है। और यहाँ पे आपको चार सेक्शन मिलते हैं total, always forward, when busy, when unanswered और when unreachable. आप चाहो तो इसको एडिट भी कर सकते हो। तो जैसे कि मुझे ऑलवेज फॉरवर्ड करना है, यानी कि हर कंडीशन में कॉल को फॉरवर्ड करना है, तो इसको चूज करूँगा। जब बिजी रहूँगा उस समय फॉरवर्ड करना है, इसको चूज करूँगा। और अगर मुझे मान के चलो यहाँ पे when unanswered, यानी कि जब मैं कॉल पिकअप नहीं कर पा रहा हूँ, जब फॉरवर्ड करना है तो इसको चूज करूँगा। ओके, तो यहाँ पे आ, मैं ऑलवेज फॉरवर्ड के लिए कर लेता हूँ। तो ऑलवेज फॉरवर्ड करूँगा तो यहाँ पे एक नंबर डायल करना होगा। तो मैं यहाँ पे जैसे कि मैं अपना नंबर डाल देता हूँ, जैसे ये नंबर मैंने डाल दिया है, तो अब यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। अब इससे होगा क्या कि जब भी यहाँ पे मुझे कोई कॉल करेगा तो यहाँ पे सारे के सारे कॉल इस नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएंगे। ओके, अब इसी तरह से आप when busy के लिए और जब आप कॉल पिकअप नहीं कर रहे हो जब के लिए आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरह से कर सकते हो। अगर आपका कॉल फॉरवर्डिंग लगा हुआ है, जैसे कि आपका नंबर बंद जा रहा है, बिजी बता रहा है या कुछ और बता रहा है, तो इसका मतलब समझना कि कॉल फॉरवर्डिंग लगा हुआ है। और इस यहाँ पे बहुत सारे मोबाइल में, इस मोबाइल में खास करके यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग ऑल कॉल्स का यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन ड्रॉअर में और नोटिफिकेशन भी दिख जाता है। तो यहाँ पे आपको सेटिंग पे चले जाना है और वही सेम चीज़ कॉलिंग अकाउंट्स पे जाना है और करियर्स कॉल्स पे जाना है। और यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग अगर आपका लगा हुआ है तो कॉल फॉरवर्डिंग पे जाना है, चेकआउट करना है। तो थोड़ा सा इंतज़ार करोगे तो ये जो सेटिंग्स रीड करके आपके सामने शो कर दिया जाएगा। हम थोड़ा सा वीडियो को सॉरी आ चुका है। तो यहाँ पे आपको ये जो कॉल फॉरवर्ड है ना, इसको हटा लेना है। आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे कॉल फॉरवर्ड हटा दिया है। तो कॉल फॉरवर्ड जैसे ही हटाओगे वो गायब हो जाएगा। तो बाकी बाद में भी आप फॉरवर्ड कर सकते हो। तो इस तरह से कर सकते हो, इस तरह से हटा सकते हो। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।